केंद्रीय मंत्री गजेंद्र सिंह शेखावत ने Khabrain Abhi Tak से खास बातचीत की। BJP की सरकार बनने का दावा किया। BJP बदलेगी रिवाज, ये गजेंद्र सिंह शेखावत की ओर से कहा गया। जनता ने पिछले पांच साल में BJP की डबल इंजन की सरकार का शासन देखा, ये उनकी ओर से कहा गया। वहीं शेखावत ने कांग्रेस पर भी इस दौरान जमकर निशाना साधा।
हिमाचल प्रदेश विधानसभा चुनाव की बात करें, चुनाव प्रचार का आज आखिरी दिन है। BJP कांग्रेस दोनों ही दलों की तरफ से आज पूरा जोर लगाया हुआ है। दोनों ही दलों के तमाम बड़े नेता आज चुनाव प्रचार में उतरे हुए हैं। वहीं केंद्रीय मंत्री गजेंद्र सिंह शेखावत साहब भी धर्मशाला के दौरे पर हैं। उनसे बात करेंगे कि किस तरीके का माहौल हिमाचल प्रदेश में लग रहा है। सर, हिमाचल प्रदेश आए हैं, सबसे पहले यही सवाल है, आप लोग कह रहे हैं कि मिशन रिपीट कामयाब होगा, आप लोग रिवाज बदलेंगे, क्या लगता है BJP मिशन रिपीट कामयाब कर पाएगी हिमाचल में?
देखिए, निश्चित रूप से हिमाचल की जनता ने पिछले पाँच साल का भारतीय जनता पार्टी का डबल इंजन की सरकार का शासन देखा है, जहां नरेंद्र मोदी जी के नेतृत्व में देश में विकास की अवधारणा को लेकर के सामान्य मानवी के जीवन में परिवर्तन लाने वाली योजनाओं को के माध्यम से देश को सशक्त बनाते हुए भारत का मान सम्मान पूरे विश्व भर में बढ़ाने वाली सरकार काम कर रही है। <coughs> वहीं पिछले पाँच साल में हिमाचल की जनता ने जयराम ठाकुर जी के नेतृत्व में एक विकास की स्पष्ट सोच वाली ईमानदार सरकार को काम करते हुए देखा है। और जब उससे पहले की पूर्ववर्ती पाँच साल के समय की सरकार के कालखंड में हुए भ्रष्टाचार, भाई भतीजावाद, जो वादे किए गए थे उन वादों को झुटलाना, ठुकराना, इन सब को जब तुलना करती है तो निश्चित रूप से हिमाचल की जनता अपना ये संकल्प व्यक्त करती है कि एक बार फिर भारतीय जनता पार्टी सरकार यहाँ बने।
आपने राहुल गांधी का जिक्र किया, कांग्रेस बार बार कहते हैं कि वो तो भारत जोड़ो यात्रा में व्यस्त हैं, उनका जो संदेश है हिमाचलियों तक पहुंच चुका है। हालांकि प्रियंका गांधी ने पूरे चुनाव की बागडोर संभाले रखी, लेकिन राहुल गांधी का चुनाव प्रचार से दूर रहना, इसको आप कैसे देखते हैं?
देखिए, मैंने जैसा मैंने कहा कि ये उनकी पार्टी की सीरियसनेस लोकतंत्र की इस व्यवस्था के लिए जो है वो दर्शाती है। और जहाँ तक कांग्रेस पार्टी का सवाल है, मुझे लगता है कि अब की बार एक बार फिर उनके लिए अंगूर खट्टे ऐसा साबित होने वाला है।
आखिरी सवाल, मुकाबला कैसे देखते हैं आप? तो कह रहे हैं कि विकास के नाम पर एक बार फिर BJP रिपीट होगी, सीटों का क्या टारगेट लेकर चल रहे हैं?
देखिए, मुझे लगता है कि मुझे सीटों के आकलन जो है वो सिर्फ एक नंबर गेम है, उसके बारे में चर्चा नहीं करना चाहिए। इतिहास बनेगा और ऐसा इतिहास बनेगा कि एक बार सभी विस्मित होकर के चमत्कृत नज़रों से उस परिणाम को देखेंगे।
बिल्कुल देखिए, शेखावत साहब का यही कहना है कि इस बार BJP हिमाचल प्रदेश में इतिहास बनाने का काम करेगी और जो BJP का मिशन रिपीट है वो हर हाल में कामयाब होगा। कैमरामैन जस्सी के साथ अनिल मोर, Khabrain Abhi Tak, धर्मशाला।